हेलो माई डिये स्टूडन्स आज हम इंग्लिश ग्रामर का एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक पढ़ने जा रहा है जिसका नामे पार्टीशिपल इसको गुजरादी में कुरुदंत बोलते हैं तो यह हमारे नॉलेज के लिए हैं स्टूडन्स जब मैं फॉर्ट स्टांडर में जा ship our English आंग्लीश टीचर हमको एसा टेबल learn करने को देते हैं और घर से लिखने को देते हैं तो हम ऐसे एसा गाना-गाने के माफ़क उसको याद करते थे ऐसा लिखते जाते थे गात टे जाते और क्लास स्टार्ट होने से पहले भी ऐसा बोलना कड़ते था जैसे कि play, played, played, write, wrote, return, kill, killed, killed, go, went, gone. वो टाइम पे इसका इतना important पता नहीं था, लेकिन आज पता चला कि यह सब चीज़े कितनी काम की है, और इंग्लेज राइटिंग, स्पीकिंग दोनों में कितना important role play करती है. तो आज हम participle के बारे में थोड़ा detail में पढ़ेगी है, पहले उसकी definition देख लेते हैं. Participle is a word derived from verb. Combining the function of an adjective and verb. और simple तरीके से देखते हैं. Participle is a word. Participle एक word है. Formed from a verb. Verb के अंदर से वो बनता है. और बाद में उसके function देखेगे. तो वो कैसे काम करता है? तो वो एक verb में से बनता है. और adjective और noun की तरह काम करता है. अभी इस table को ध्यान से देखना बच्चो. पहले हमने देखा है V1, based form of verb. बाद में V2, past form of verb. V3, past participle, PP. ऐसा क्लास में बोलते हैं तो students आसते भी है. इसके बारे में ज्यादा पढ़ना है. इस नंबर क्या है? तो वर्ब का form है. वर्ब फॉम मतलब वर्ब का तीन नंबर का फॉम. थर्ड नंबर का फॉम. पहले regular वर्ब एक देखते हैं, play. ओरिदनल वर्ब, base वर्ब, root वर्ब. अब उसका past form होदा है, played. जिसको हम past tense में यूज़ करते हैं, past tense दिखाने के लिए. अब है हमारा V3 form, past participle, PP, played. तो इसके अलग-अलग यूज़ है. और V4, playing, तो ing वाला form. तो वर्ब प्लस ing, तो वो हो गया present participle, जिसको गुज़रादी में बोलते हैं, वर्थमान, क्रुदन्त. और V3, past participle, उसको बोलते हैं, भूत, क्रुदन्त. क्लास में जब टीचर ग्रामर चिका रहे हैं, तो कभी-कभी पूतते हैं, कि चलो, इसका V3 form कौन सा होगा, तो अब आपको confuse होने की जरुरूरत नहीं है. V3 form मड़ला, वो past participle पूछ रहे हैं. अब देखते हैं, past participle, third form of a verb, वित्री, भूत, क्रुदन्त. तो वर्ब के पीछे, ED, D, T, EN, N, etc. यह सब सफिक्स लगाने से past participle बनता है. ED, D, और T, जो वीक वर्ब हैं, उसके पीछे लगता हैं, और बाकी सारे strong वर्ब हैं. वीक वर्ब, श्ट्रॉंग वर्ब, तो एक एक एकजम्पल इधर दिये हुए हमने थोड़े played, spoken, broken, तो इसमें जो played है, उसमें ED लगाया हुआ है, वो past participle है, play का वित्री पॉंग, और वीक वर्ब है, spoken है, तो EN लगा के बनाया है, वो strong वर्ब है, ब्रोकन वो भी strong वर्ब ह वीक और strong में क्या होता है, तो ED, T और T लगाने से जिसका वित्री पॉंग बन जाता है, तो वो सब विक वर्ब है, और strong वर्ब क्या होता है, तो जो वोवेल का sound change करते है, जो वीवन पॉंग में वर्ब, और इदनल उसका वोवेल का sound change करके उसका नया पॉंग बनाते है, व used in all the perfect tenses, as it denotes a completed action. सभी perfect tense के अंदर भी three warm use होगा, क्योंकि वो एक completed action को denote करता है, as, have, had, उसके पीछे जब tense दिखाना है perfect tense, तो हम भी three warm use करेंगे, उसके अलावा also using passive voice, passive voice में भी इसका use compulsory होता है, अब इस्टूडेंट्स एक चीज याद रखने है, जो past participle है, वो क्या है, is a form of verb, वो verb का एक form है, not a tense, वो कोई tense नहीं है, तो अगर played ऐसा दे दिया, तो ऐसा नहीं समझना है कि ed है, तो past tense ही होगा, ऐसा नहीं समझना है, वो एक form है, वर्ब है, वो tense नहीं दिखा था, अभी हम उसका use देखेगे, he has relaxed, एक perfect tense में उसकिया है, they had forgotten the money, यह भी perfect tense है, तो relaxed, forgotten, एक जो word है, वो हमारे with three past participle है, अब हम देखेंगे present participle, we for, वर्तमान, कुरुदांद, वर्ब के पिज़े ing लगाना है, playing, speaking, तो यह इसके example है, used in continuous, progressive verb tenses, जो चालू, जो जब tenses है, काल, उसके पिज़े ing लगता है, तो b के वो में is, am, are, was, वर्ब, जो वर्ब भी है, उसके साथ a, tense create करने में, tense बनाने में help करते है, a, it shows that action is or was, oblique was, in the process of happening, example देखते है, जल्पा is speaking now, इदर speaking हमारा वीपोर है, जल्पा was speaking five minutes ago, he is relaxing, वो relax हो रहा है, यह जो example से, वो उमको information को थोड़ा, और economical way से दर साथ है, it says information in a more economical way, तो देखो, I saw boys playing cricket, I heard the sound coming from the room, अब हम देखते हैं, perfect participle, पून गृदान्थ, तो उसके अंदर, having plus past participle, उसकरना है, इंडिकेट्स कॉंप्लेट एक्षन, एक्जाम्पल, having done, having finished, having written, उसका, वो जो हमने बताए, perfect participle, उसका example देखते हैं, यूज कैसे किया है, having delivered the letter, postman left immediately, having finished her work, Priehl was ready for play, तो अब आपको ऐसे structure को पहिचान जाना है, students, जब ऐसा having, और V3 form दिया है, तो आप तुरंत आंसर दे सकते हो, कि यह perfect participle है, ओके students, अभी तक हमने past participle, और present participle, कि tense के अंदर कैसे use होता है, वो देखा, और perfect participle के examples भी देखे, अब हम उसके other use देखेगे, कौन से use है, particles के, जो बहुत important भी है, तो पहला है, to form verbal adjective, verbal adjective, तो एक example देखेंगे, relaxing drink, ड्रिंक क्या है, noun, उसको ज्यादा describe करेगे, क्याइसा ड्रिंक है, तो relaxing, तो relax verb भी है, उसके पिज़े ing भी लगा है, तो ऐसे जो verb है, तो इदर वो verbal adjective, यूज हुआ है, a surprising gift, a surprising party, तो adjective का उसका use है, लेकिन उसका form ing भाला है, मतलब as a adjective, participle का use हुआ है, the movie is interesting, तो देखो interesting ing भाला form है, तो participle है, और हमको as a adjective दिखाए गा है, के movie, कैसी movie थी, तो interesting movie, तो वो adjective हो गया, तो इस use को संबदना है, verbal adjective, verbal adjective में खाली ing भाले आएगें, ऐसा नहीं, ed भाले भी हो सकते हैं, तो उसके भी example देख लेते हैं, a sliced bread, कटी हुई bread, a trained horse, a trained horse ऐसा हमने बोल सकते हैं, a decorated horse, a demanding song, a trending game, a learned pandit, यह example आप मायन में फिट कर देना, a learned pandit, a learned pandit हम नहीं बोल सकते, the shaking minarets, तो यह सब उसके example हैं, rotten teeth, तो यह भी देखो, modern English में ऐसा है, edb नहीं है, rotten teeth, तो यह क्या हो गया, verbal adjective, क्यांसे दाथ, खराब, और अब उसका last use देखेगे, to form, verbal nouns, gerund, तो verbal nouns को gerund भी बोलते हैं, Oxford dictionary में उसका मतलब यह साही बता है, gerund का मतलब है, verbal nouns, तो इसका मतलब क्या है, तो अभी हम समझते हैं, देखो, इसका एक example देखते हैं, I don't want your blessings, तो देखो, ing वाला भॉम है, तो इधर blessing, तो bless मतलब 20 बार देना, लेकिन इधर blessing से as a noun यूज़ हुआ है, as a verb यूज़ हुआ नहीं है, as a noun, तो इसको verbal noun बोलेगे, gerund बोलेगे, और दो एकजामपल देखते हैं, smoking is injurious to health, is इधर missing है, sorry, तो इधर smoking as a noun यूज़ हुआ है, smoking as a noun, as a verb यूज़ हुआ नहीं है, लेकिन उसके अंदर वर्ब तो है ना, smoke plus ing, तो इसलिए इसको verbal noun बोलते हैं, gerund भी बोलते हैं, walking is good for health, तो इधर walking है, वो participle तो है, लेकिन as a verbal noun यूज़ हुआ है, gerund यूज़ हुआ है, she is afraid of flying, ओके अब one more thing, participle close में भी fit होते हैं, तो close में help करते हैं, तो ऐसे participle close बोलते हैं, तो यह देखो, एक example देखे कि तो पता चलेगा, participle close किसको बोलते हैं, वेटिंग पॉर प्रिशा, I made some coffee, तो एक attractive तरीके से उसको बताया है, economical way से, कि प्रिशा की राह देखते हुए, मैंने कॉपी बना दी, तो इधर देखो, वर्ब क्या है, वेट और participle क्या है, वेटिंग, यह दोनों का subject एक ही है, वेट, राह किसकी देखनी थी, प्रिशा की, वेटिंग, किसके लिए कर रहे थे, प्रिशा के लिए, तो same subject है, तो इसको participle close भी बोलते है, है, ओके स्टूड़न्स, इस टॉपिक को आप एक दो बार फिर से देखना, नॉटबुक में थोड़ा नॉटडाउन कर लेना, और उसको revise करते रहेना, एक दो बार revise करोगे, या तो एक दो बार वीडियो रिवाच करोगे, तो आपके दिमाग में आसानी से फीट हो जागा, तो आपके देखना, तो आपके देखना,